चंदरबूर बागों के जीले के नाम से प्रचलित हैं ये सच है कि यहां के बागों ने चंदरबूर को नए पहचान दी लेकिन इनी बागोंने मानवी शिकार भी किये जीले में बाग मानव संगर्ष अपने चरान पर पहुँच गया है जीले में रोज भागों के हमलों की खबरे आती है इसी प्रकार दुर्गानगर, उर्जानगर, कॉंडी इन गाओं में कुल 14 मानवी शिकार वन्य जीवों ने किये है जिस वज़ा से गाओं के सुरक्षा का प्रशन उठा है देर से ही सही, अब वन्य जीवों मानव संगर्श रोकने के लिए 15 फी टूची जाली लगाई है और सुरक्षी छेतर 1.25 किलोमीटर सोलर लाइटों के साथ जाली से घिरा गया यह जाली कम से कम गाओं के नागरिकों को सुरक्षा प्रदान करेगी ऐसा भरोसा वन विबाग को है प्राथमिक स्तर पर जाली का काम शुरू है पाच किलोमीटर पर जाली निर्मान किया जाएगा दुर्गापूर उर्जानगर कोंडी इन गाओं में दो सालों में तेंदुए के हमले में चवदा लोगों की मोत हुई इन में से कुछ घटनाओं में बाग और तेंदुए ने गाओं में घुसकर छोटे बच्चों को उठाया जिससे गाओं में भाईकिस्तिती पैदा हो गई जिसके वज़ा से वन्विभाग के प्रती गाओं के लोगों ने आकरुश व्यक्त किया था आमाला नव वर्षा जाले पन याचा अगदर कुंतिया ही गोष्टी चा तेवडा त्रासना हुता पन या काला वदी आमचा या दुर्गापूर नेरिकोंडी परिशरात मागिल दोन वर्षात आमचा या परिशरातील जवपास चौदा नागरिकांचा वागववविभाट चा हल्यात आता परिंता मृत्यु जाला त्याचा मुँ या भागात काही तरी वन्विभागाने उपायोजना करावी या साथी अनेकाननी पाटपूरावा केला होता बन्विभागा तरफे आता जवड़ पास सब्वा किलोमेटर लांप आनी 15 फूट उन्च अशी ही जाली बानने ताली हा जो परिशराय हा निरोपय गेसल्या मुँ या चा जंगल सदूश्य परिश्टिती निर्मान जाल्या मुँ इता वागववविववट चा मुठय प् जावी पूरा कर घेतला अश्टहवद योग कंग्रेशा बती नामी तेंच अभर मानले तुमी तुमी स्वाता चे आता मुठव हा या जागवव ची नुकसान होनार नाई या ची दक्षता घ्यावी मागिल काही दिवसाब परसुन दुर्गापूर शेत्राव नेरिकुंदी शेत्राव उर्चानागर याक शेत्रा मदे वाग वग विप्टाजा खुब प्रमानात हल्ले उन्राले वते आचे बदे निश्पाप चवदा बड़ी इथा गेलेले आहे त्या अनुशंगाने अनुशंगाने वन विभागाने विशेश काड़ी मुनून एक सवा किलोमेटर लाम अशी जाड़ी आनी 15 फूट अशी जाड़ी आनी आप गावाचा बाहर निली शेत्राद मंजे जनावर एनर नहीं मुनून नेगा त्या अनुशंगाने त्या अनुशंगाने झालगाने विशेश काड़ी मुनून आनी 15 फूट बाहर को बाहर नहीं मुनून एक त्यां।